Hi everyone, welcome back to my YouTube channel medical field guidance. So guys, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आप अपना BACKLOG कैसे क्लियर कर सकते हो, या फिर मैं बोलूँ कि आप रिवाइज़ अपने सिलेबस को कैसे कर सकते हो। चाहे आप किसी भी एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, बोर्ड्स एग्ज़ाम हो या कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो, ये सभी पॉइंट्स जो मैं इस वीडियो में डिस्कस करूँगी आप सबके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाले हैं। इस वीडियो में मेरा स्पेशली ध्यान रहेगा जो बच्चे बोर्ड के साथ साथ MNS और AIIMS BSc HONS NURSING जैसे एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। गाइस, इस वीडियो में मैं जो भी पॉइंट आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ उस पर ध्यान देना कि मैं क्या बोलना चाह रही हूँ, आपको वो इम्प्लीमेंट करना है। ये नहीं कि वीडियो देख लिया हो गया। आपको इम्प्लीमेंट करोगे तो आपको पता चलेगा कि आप कितनी बड़ी मिस्टेक कर रहे थे। तो गाइस, अभी जो 2021 का सेशन के अगर हम बात करें तो अभी टाइम बहुत कम है, स्पेशली उन बच्चों के लिए जो अभी अपने BOARD EXAM भी देंगे, साथ में उनको एंट्रेंस के लिए भी प्रिपेयर करना है। वो बच्चे किस तरह से मैनेज करें कि उनका सिलेक्शन भी हो जाए और वो अच्छे मार्क्स से BOARD EXAM भी क्लियर कर लें। तो गाइस, सबसे बड़ा जो हमारे यहाँ पे अभी 2021 सेशन के बच्चों के लिए प्रॉब्लम है, that is the time limit. Time बहुत कम है। सो, इसमें मैं आपको जो सबसे पहली एडवाइस देना चाहूँगी वो होगी कि आपको पैनिक नहीं होना है बिल्कुल भी। पैनिक इन द सेंस कि टाइम कम है, ठीक है। आप सबको पता है कि जो BOARD EXAMS हैं आपके, जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो एक या दो महीने के अंदर हो जाएँगे, ठीक है, मैक्सिमम। सो टाइम फैक्टर का तो आपको पता है कि टाइम लिमिटेड है। अब इस फैक्टर को अपने माइंड में रख के बार बार ये सोचना मैं क्या करूँ, कहाँ से पढ़ूँ, वो चीज़ गलत होगी। क्योंकि अगर आप कॉपी खोल के पढ़ भी रहे हो तो आपके माइंड में कहीं ना कहीं ये बात घूम रही है कि क्या ये चीज़ जो मैं पढ़ रहा हूँ अब ये इम्पोर्टेंट है या नहीं है, इसको नहीं पढ़ता हूँ, ये इम्पोर्टेंट ही नहीं है, ठीक है। आप ऐसा सोचने लग जाते हो और फिर आपका दिमाग ना बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्टेड हो जाता है, पढ़ने में बिल्कुल ही ध्यान नहीं होता आपका। सो इस चीज़ को इग्नोर करो, क्योंकि अगर आप पढ़ते टाइम भी यही चीज़ सोचोगे तो आपके दिमाग में क्या ही इनपुट जाएगा, आपको पता है। आप भले ही बोल बोल के भी पढ़ोगे उस चीज़ को तो आपके दिमाग में तो कुछ नहीं सेव होगा वो, क्योंकि आपका माइंड ऑलरेडी किसी एक चीज़ के बारे में सोच रहा है, ठीक है। तो आपकी इनपुट नहीं होगी वो सेव, और अगर सेव ही नहीं हुई तो आप जब एग्ज़ाम टाइम पे वो क्या ही आउटपुट आएगी उस चीज़ की। तो आपको अपने माइंड को बिल्कुल रिलैक्स रखना है। एक महीना है, दो महीना है, जैसा भी आपको उसमें ही मैनेज करना है। पैनिक होने से कुछ फ़ायदा नहीं होगा सिवाय लॉस के, ठीक है। सो पैनिक नहीं होना है। सेकंड जो इम्पोर्टेंट टिप मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी वो ये है कि आप लोग अपने जो अभी बचा हुआ टाइम है, एक महीना है या दो महीना, जितना भी टाइम आपके पास है, उसमें ऐसा नहीं है कि मैं इस बुक से भी पढ़ लूँ, मैं इस बुक से भी पढ़ लूँ, पाँच छः बुक आपने इकट्ठी कर ली, जैसे एग्जांपल के तौर पे MNS स्टूडेंट्स ले लो, एक MNS स्टूडेंट्स है, उसने दस तो यूट्यूब चैनल फॉलो कर रखे हैं कि हर एक कंटेंट को मैं अपने माइंड में डालूँगी और दस उसने बुक उठा रखी हैं। कोई ल्यूसेंट जी के ऑब्जेक्टिव है, कोई ल्यूसेंट की जी के है, कोई उसकी अरिहंत MNS है, कोई उसकी सूरा MNS है, या फिर कोई अदर पब्लिकेशंस, ठीक है, इंग्लिश के लिए उसने दस बुक और उठा रखी हैं, तो उसने ऐसा भी कर रखा है। सो आपको लास्ट टाइम पे ऐसा करने की ना बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। जो आप ये अभी कर रहे हो ना, ये सारे बच्चे जो इस चीज़ को फॉलो कर रहे हैं, लास्ट में देख लेना उनकी आउटपुट ज़ीरो आएगी, सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है। कि आप लोगों को एक ही बुक पे स्टिक रहना है, एक ही बुक को बार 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 जितना हो सके उतना पढ़ो, उस चीज़ को समझो, दैट्स इट. प्रैक्टिस करोगे जितनी ज़्यादा उतना अच्छा है एज़ कंपेयर टू कि मैं उस वहाँ से भी पढ़ रही हूँ, मैं वहाँ से भी कर रही हूँ, दस मैंने यूट्यूब चैनल फॉलो कर रखे हैं, वो जो कंटेंट डालेंगे मैं वो भी पढ़ती रहूँगी और मैं ये बुक्स भी करती रहूँगी, उससे कुछ नहीं होगा। वो जो चीज़ें आपके माइंड में सिर्फ शॉर्ट टर्म मेमोरी के लिए सेव होंगी, फिर वो लॉन्ग टर्म मेमोरी में नहीं जाएंगी तो वो एग्ज़ाम में आउटपुट नहीं आएगी उस चीज़ की। सो आपको क्या करना है, कोई भी एक पब्लिशर की जो बुक है उसको फॉलो करना है, एक कोई भी अच्छा सा यूट्यूब चैनल या फिर आपके कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट है उसको ज्वाइन करो, दैट्स इट, ठीक है। अभी जो टाइम है, अगर MNS के बारे में मैं प्रॉपरली बात करूं तो आपके पास वन मंथ है, राइट। सो वन मंथ में आप जितने ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा बेटर रहेगा as compare to the theoretical portion. अगर आप अभी जी के ल्यूसेंट पढ़ रहे हो जो थ्योरी वाली बुक है, सो ये वेस्ट ऑफ टाइम है। सिलेक्टेड पढ़ोगे तो I am damn sure कि सिलेक्शन हो जाएगा। और लास्ट टाइम पे आपको कोशिश करनी चाहिए आप मैक्सिमम टू मैक्सिमम टाइम अपना स्टडी में डिवोट करें, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा चीज़ें कर रहे हो तो आपका सिलेक्शन होगा, ऐसा ज़रूरी बिल्कुल भी नहीं है। आपको सिर्फ एक पब्लिशर की बुक चाहिए, प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस की, दैट्स इट. उन्हीं क्वेश्चन को बार बार प्रैक्टिस करना है, ऐसा नहीं नए नए क्वेश्चंस आप ढूंढ रहे हो कि मैं इस चैनल के इस बुक के क्वेश्चन कर रहा हूँ एंड उससे हो जाएगा। सो प्रैक्टिस आप रिपीटेड क्वेश्चन की करो, आपने जो सौ क्वेश्चन कर लिए उन्हीं को सौ क्वेश्चन को बार बार आप पढ़ो, उन्हीं में से आपको नई नई चीज़ें दिखने को मिल जाएंगी। और MNS का एग्ज़ाम कोई हाई फाई एग्ज़ाम नहीं है, AIIMS का एग्ज़ाम में अभी दो तीन महीने हैं, आप ईजीली कुछ भी कर सकते हो, अभी टाइम है आपके पास। देखो जो ये मैंने पॉइंट बताए थे ये आपके उन बच्चों के लिए थे जिन्होंने अभी ही पढ़ना शुरू किया है एक, एक दो महीने पहले। लेकिन जिन बच्चों ने ड्रॉपर हैं, रिपीटर हैं, या फिर वे बच्चे जो पहले से पढ़ रहे हैं, उन्होंने क्या कर रखा होगा, अपने जो बुक है उसको एक बार रीड आउट कर रखा होगा, चाहे वो जे के ल्यूसेंट की थ्योरी ही बुक क्यों ना हो। सो उसमें उन्होंने पंच वर्ड्स, कीवर्ड्स को आई होप कि हाईलाइटेड किया होगा, ठीक है। सो अब आपको सिर्फ उन हाईलाइटेड पॉइंट्स को, कीवर्ड्स को ही पढ़ना है, ताकि आपको रिवाइज जो आप कर रहे हो उसमें कम टाइम लगे और आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें पढ़ पाओ। जैसे एक दिन में आप पूरा हिस्ट्री जियोग्राफी से गुजर रहे हो, सो ये बहुत ज़्यादा ही बेटर थिंग है। आप वो इतने कम टाइम में इतना ज़्यादा पढ़ रहे हो और आपको सारी चीज़ें ग्रेस्प हो रही हैं, आपको याद रख, याद हो रही हैं वो चीज़ें, ये मैटर करता है, ठीक है। टाइम वेस्ट नहीं हो रहा है इससे। अगर आप जी के ल्यूसेंट थ्योरेटिकल वाली भी पढ़ रहे हो तो अगर आपने वो पहले से पढ़ रखी है और उसमें हाईलाइटेड कीवर्ड्स को हाईलाइट कर रखा है, so it's very important. Now ये पॉइंट है कि उन बच्चों के लिए जो BOARD EXAM दे रहे हैं, क्योंकि उनको थियोरेटिकली लिखना होता है, पूरा सब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते हैं, सो मैं उनको बोलना चाहूँगी कि अगर आप लोग भी कीवर्ड्स को हाईलाइट करोगे अपने पेपर में तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है। और अट्रैक्टिव वर्ड्स का यूज़ करो, लाइक मैंने एग्जांपल दे रखा है trap and expel at the place of come and release. जैसे कि एक स्पंज होता है, स्पंज में एयर होती है, जब हम उसको प्रेस करते हैं वो एयर भाग जाती है, ठीक है। सो इसको अगर हम कन्वर्ट करें इंग्लिश में तो क्या होता है, air comes in the sponge and when we apply the force it, it releases, है ना, यही होता है। लेकिन अगर हम इसके अलावा और क्या वर्ड यूज़ कर सकते हैं, हम यूज़ कर सकते हैं कि air trap in sponge and expel when we apply the force. So trap and expel थोड़े अट्रैक्टिव वर्ड होते हैं, ठीक है। तो ऐसे ऐसे वर्ड्स का आपको यूज़ करना है as compare to this normal words. इससे क्या होगा, आपकी प्रेजेंटेशन बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी और एग्जामिनर को भी लगेगा कि हाँ बच्चे ने अच्छे बुक से अच्छी बुक को प्रेफर किया अपनी प्रिपरेशन के लिए। ये जो पॉइंट है दोनों के लिए ही है। अगर आप बोर्ड के एग्ज़ाम में थियोरेटिकली सब्जेक्टिव क्वेश्चन कर रहे हो तो आपको फ्लो चार्ट की फॉर्म में, पॉइंट्स के फॉर्म में उसको लिखना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप पूरे ही पॉइंट बना रहे हो, पैराग्राफ भी ज़रूरी होता है, ठीक है। सो ये चीज़ें आपके बोर्ड के लिए तो इंपॉर्टेंट होती ही हैं, ये कम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए कैसे इंपॉर्टेंट होती हैं। देखो, जब आप कम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे होते हो ना, आप मान लो आपने तैयारी करना शुरू किया होगा, सो फ्लो चार्ट आपने बनाए होंगे। फ्लो चार्ट को अगर आप अभी आप पढ़ोगे तो उसमें बहुत कम टाइम लगता है as compare to the complete theory reading, ठीक है। सो फ्लो चार्ट अगर आपने अब तक नहीं बनाए हैं तो अभी भी बना लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप कोई क्वेश्चन देख रहे हो, क्वेश्चंस रिलेटेड हैं तो आप उनको एक फ्लो चार्ट की फॉर्म में लिख सकते हो, ठीक है। सो इससे क्या होगा, आपका टाइम सेव होगा, कम टाइम सेव हुआ तो आप ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ पाओगे, है ना। और एक चीज़, एक इंपॉर्टेंट बात ये भी ध्यान रखो कि आपका मैक्सिमम टाइम कितना होना चाहिए पढ़ाई का, वो तो आप पे डिपेंड करता है, लेकिन ये आपका पीक टाइम है स्टडी का, एग्ज़ाम नज़दीक है तो आपको एटलीस्ट थर्टीन आवर पढ़ना होगा, ठीक है। अगर आपका बोर्ड भी है और एग्ज़ाम भी है, एंट्रेंस एग्ज़ाम, और अदरवाइज़ जिन बच्चों का बोर्ड नहीं है सिर्फ एंट्रेंस है, वो तो जितना टाइम उनको सूट करे वो दे सकते हैं। नेक्स्ट टिप के बारे में बात करते हैं, understanding in between major and minor topic. देखो ये दोनों के लिए ही वैलिड होता है, BOARD EXAM के लिए भी और नॉन बोर्ड यानी कि आपके जो एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो। जैसे कि हम एग्जांपल लेके चलते हैं MNS का। MNS में major portion minor portion according to the weightage of the topic, ठीक है। कौन सा वेट, किसकी वेटेज ज़्यादा होती है उस चीज़ को आप ज़्यादा करोगे तो बेटर रहेगा, कम टाइम है आपके पास, उसके बिहाफ पे मैं बोल रही हूँ, ठीक है। सो जैसे कि मैंने पहले प्रीवियस वीडियो में भी बोला है कि करंट अफेयर ज़्यादा आता है, तो आपको अब भी आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है तो करंट अफेयर को पढ़ो in the G K portion. And English grammar में आप किस पे मेजर टॉपिक क्या होते हैं, synonym, antonyms, idiom and phrases, one word, ये होते हैं, इन पे आप ज़्यादा फोकस करिए, ठीक है। और माइनर टॉपिक होते हैं, माइनर टॉपिक को आपको ऐसा नहीं है कि आप उनको पढ़ो ही ना, उनको बिल्कुल ही नेगलेक्ट कर दो, हटा दो, ठीक है। आपको वो एलिमिनेट नहीं करने, पढ़ने हैं, लेकिन मेजर टॉपिक को आपको ज़्यादा ध्यान से पढ़ना है, ज़्यादा फोकस के साथ पढ़ना है। मेजर टॉपिक ऐसा नहीं है कि कोई टॉपिक बड़ा है वो मेजर हो गया, मेजर इन द सेंस कि वो एग्ज़ाम में उसका कितना वेटेज है, कितने मार्क्स का आता है वो, ठीक है। सो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आपको बोर्ड में भी हेल्प करेगा एंड आपके एंट्रेंस एग्जाम में भी हेल्प करेगा। नेक्स्ट जो टिप है that is don't ignore strong topic. Strong topic मैं एग्जांपल लेके आपको समझाती हूँ। जैसे कि MNS के एस्पायरेंट्स होते हैं, वो इलेवन ट्वेल्थ करके आते हैं तो उनको लगता है कि उनकी साइंस बहुत अच्छी है, है ना। सो ऑब्वियसली साइंस स्ट्रॉन्ग ही होगी क्योंकि हमने पूरी इलेवन ट्वेल्थ में उसी को पढ़ा है, लेकिन ऐसा नहीं होता, ठीक है। सेवेंटी परसेंट स्टूडेंट्स क्या होते हैं, उनकी साइंस वीक होती है, वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं होती इलेवन ट्वेल्थ में, इस वजह से जो वो क्वेश्चंस जब आते हैं तो उनका माइंड हिट नहीं होता, माइंड पे हिट नहीं करते वो क्वेश्चंस, और इसी वजह से बहुत ज़्यादा जो पोर्शन है वो रह जाता है, ठीक है। क्योंकि उन, उनको तो लगा था कि साइंस तो हमें आती है और वो पढ़ते नहीं वो। तो स्ट्रॉन्ग टॉपिक को आपको नेगलेक्ट नहीं करना है। मान लो किसी का इंग्लिश स्ट्रॉन्ग पोर्शन होता है, किसी का साइंस होता है, सो ऐसा नहीं कि आप स्ट्रॉन्ग पोर्शन को इग्नोर कर रहे हो, ऐसा नहीं है, उसको भी पैरेलली लेके चलना है। भले ही पूरा दिन में आप उसको एक घंटा दे दो, लेकिन देना है, पढ़ना है वो टॉपिक। नेक्स्ट जो टिप है that is don't ignore easy topic. Easy और स्ट्रॉन्ग टॉपिक में डिफरेंस क्या होता है? स्ट्रॉन्ग टॉपिक आपका कोई भी हो सकता है, दैट मे बी ईजी और टफ, राइट। ईजी टॉपिक ऐसा होता है जो कि आपको एक बार देखते ही समझ में आ जाता है। जब इनिशियली जैसे आपने मई 2020 में उसने प-, उसको पढ़ा था और इजी आपको वो लगा कि ये तो बहुत ईजी है, और अभी आपका टाइम आ गया है मार्च 2021, तो आपको लगा कि ये तो मैंने तब पढ़ा था, बहुत ईजी है, इसको क्या पढ़ने की ज़रूरत है, और आपने उसको स्किप कर दिया, इग्नोर मार दिया। लेकिन कई बार एग्ज़ाम में क्या होता है कि आपका वही इजी क्वेश्चन एग्ज़ाम में आ जाता है और आपको एग्ज़ाम में वो क्वेश्चन हिट नहीं होता, आपको आता ही नहीं होगा, ठीक है। ये बहुत बार होता है के माइंड में जहाँ पर वो क्वेश्चन था वो पेज भी बिल्कुल ऐसे ही शो होगा कि हाँ वो उस पेज पे ये क्वेश्चन था, लेकिन मैंने पढ़ा नहीं, ये सोच के कि तो ईजी है, कहाँ एग्ज़ाम में आएगा, बट वो आता है, ठीक है। तो आपको ईजी टॉपिक्स को इग्नोर नहीं मारना है। ईजी कौन से टॉपिक हो गए, जैसे आपके जो भी फिलिंग द ब्लैंक्स हैं इंग्लिश ग्रामर में, आपके एरर बेस्ड क्वेश्चन हो गए, बहुत ईजी होते हैं। आपको ऐसा नहीं है कि मेरे को इंग्लिश ग्रामर बहुत अच्छे से आती है, क्या ही पढ़ने की ज़रूरत है, सिनोनिम एंटोनिम्स इडियम फ्रेजेस पढ़ता हूँ हो जाएगा काम, ऐसा बिल्कुल नहीं है। रूल्स आपको सारे पढ़ने हैं इंग्लिश ग्रामर के, ईजी टॉपिक को स्किप नहीं करना है। आप बोर्ड के लिए प्रिपेयर करो या फिर आप MNS या AIIMS B S C nursing और पैरामेडिकल के लिए प्रिपेयर कर रहे हो। सो ये है गाइस आपकी लास्ट टिप, आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है, ठीक है। डिस्ट्रैक्ट इन द सेंस अभी आप सब कुछ किस चीज़ से पढ़ते हो, अपने फ़ोन से पढ़ते हो, ठीक है। बहुत कम होंगे जिनके पास लैपटॉप होगा, सो जिनके पास लैपटॉप है, अगर वो उनमें वीडियोस देखते हैं पढ़ाई की तो वो तो सही है, वहाँ पे क्योंकि नोटिफिकेशन नहीं आते हैं आपके सोशल मीडिया के, तो वहाँ वो डिस्ट्रैक्ट नहीं होते, कम होते हैं। क्योंकि यूट्यूब पे भी और ज़्यादा कंटेंट होता है, लाइक कॉमेडी वीडियो हो गई, वो डिस्ट्रैक्ट वो भी होते हैं बट कम होते हैं। फ़ोन पे थोड़े ज़्यादा चांसेस होते हैं डिस्ट्रैक्ट होने के। सो एक दो महीने के लिए जो अपने सोशल मीडियाज़ हैं उनको आप डिलीट कर दो या फिर उनका भी एक अच्छा यूज़ करो, ठीक है। मेरा जो telegram channel है वहाँ पे एक ग्रुप भी है। सो ग्रुप में बच्चे उसका एक इतना अच्छा यूटिलाइज़ कर रहे हैं कि वो वहाँ पे अपने क्वेश्चन डिस्कस करते हैं इतनी ईजिली। किसी को कोई क्वेश्चन में प्रॉब्लम आती है तो वो दूसरा बच्चा उसका आंसर कॉपी पे लिख के और उसको पिक भेजता है, मतलब उस ग्रुप में। सो कितना अच्छा यूज़ कर रहे हैं वो उसका ग्रुप का। तो आपको भी ऐसा ही करना है, अपने जो सोशल मीडिया है उनका अच्छा यूज़ करना है। ऐसा नहीं आप उन चीज़ों से डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो, लेकिन वही है कि माइंड को रिलैक्स करना भी ज़रूरी है। मैं बिल्कुल बंद करने के लिए नहीं बोलूँगी, अगर आपको बहुत ज़्यादा ही आदत है तो आप दिन में से एक टाइम फिक्स कर लो कि आप उस टाइम पे वही चीज़ कर रहे हो फिर, ठीक है। एक घंटा आप वो करो मैक्सिमम टू मैक्सिमम, जितना आपको अपना सोशल मीडिया यूज़ करना है पर्सनली, या फिर आपको कोई कॉमेडी वीडियो देखना है उसमें देखो। माइंड फ्रेश करना एक अलग बात होती है, डिस्ट्रैक्ट होना एक अलग बात होती है। डिस्ट्रैक्ट मतलब एक बार फ़ोन के साथ आप बैठ गए तो उसका पीछा ही आप नहीं छोड़ रहे हो, दैट इज़ द डिस्ट्रैक्शन, ठीक है। सो माइंड फ्रेश कीजिए, ऐसा मैं नहीं बोल रही कि माइंड मत फ्रेश करो, क्योंकि और कोई आई थिंक अभी आपके पास आइडिया नहीं है माइंड को फ्रेश करने का, ठीक है। सो गाइज़ मैंने जो भी पॉइंट इस वीडियो में बताए, आई होप आप लोगों के लिए वो बेनिफिशियल रहे होंगे। गाइज़ आपको पढ़ना तो पड़ेगा ही, बिना पढ़े सिर्फ आप इमेजिन कर रहे हो कि दो तीन महीने बाद मेरे शोल्डर पे चार स्टार्स होंगे, बस ये इमेजिन कर रहे हो तो इमेजिनेशन से तो आपके पत्ता भी नहीं हिलेगा। आपको पढ़ना पड़ेगा, उसके लिए फोर स्टार्स के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। तो अगर आप अभी अच्छे से इस टाइम को यूटिलाइज़ कर रहे हो वन मंथ को, तो आप डेफिनेटली सिलेक्शन पा जाओगे। अगर आपने अब तक ज़ीरो भी अभी आप लेवल पे हो ना तो भी हो जाएगा, पर पढ़ना ज़रूरी है, ठीक है। So thank you for watching this video. बहुत सारे बच्चों के कमेंट सेक्शन में क्वेश्चंस हैं, उनके रिगार्डिंग मैं एक वीडियो बना रही हूँ, ऑलमोस्ट डन है, वो अपलोड करनी है इस वीडियो के बाद, जस्ट वो अपलोड हो जाएगी। तो मैं रिप्लाई नहीं कर पा रही हूँ उनका at this time, so sorry for this. And अगर आपका कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझसे डिस्कस कर सकते हो। नेक्स्ट जो भी हमारे डाउट की वीडियो आएगी उसमें मैं वो आपका डाउट ज़रूर डिस्कस करूँगी। सो गाइस अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि आपको मेरे चैनल पे ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहेंगी जो आपको इंस्पायर करेंगी, आपके लिए बहुत यूज़फुल होंगी। ओके एंड प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए अपने फ्रेंड सर्कल में, ग्रुप सर्कल में, ताकि और भी बेनिफिट ले सकें इसका। Thanks for watching this video.